सीएए, एनआरसी, जीएसटी, नोटबंदी, पिछले आठ सालों में कुछ इस तरीके की गहमा गहमी भी रही और इसी बीच कई विकास के कामों को लेकर काम भी किया गया। ऐसा सत्ता पक्ष और विपक्षी अपनी अलग अलग राय है। लेकिन आज मोदी सरकार को क्योंकि आठ साल पूरे हो गए हैं तो जानना जरूरी है कि केंद्रीय राज्य मंत्री अजय भट्ट का क्या कहना है इन तमाम मामलों को लेकर। सबसे पहले आठ साल आठ उपलब्धियां किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, विकास के मामले में तो एक लंबी फहरिस्त है। अगर मैं बोलूँ make in India, smart city और प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री पेंशन योजना, जनधन योजना, स्वच्छ भारत योजना, मुद्रा योजना, एक लंबी फहरिस्त है। और सबसे बड़ी बात यह है आयुष्मान योजना, पीएम उज्ज्वला योजना। तो अगर मैं गिनते जाऊं तो मैंने तो एक तीन चार पॉइंट आपको बताए हैं, लंबी योजनाएं हैं जो जिसने कायाकल्प कर दिया है भारत का। आज हम विश्व के सर्वश्रेष्ठ देशों में गिने जाने लगे हैं। माननीय मोदी जी, जिनके बारे में पहले लोग मजाक बनाते थे कि आ, चाय बेचने वाला ट्रेन में वो प्रधानमंत्री बनेगा, वो प्रधानमंत्री एक बार नहीं दो बार बने बहुत बड़ी मेजोरिटी से, और आज वो ग्लोबल लीडर बन गए हैं। पहली बार की रेटिंग में नंबर वन विश्व के नेताओं में और दोबारा पुनः नंबर वन। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि है।
चलिए, ये तमाम चीज़ें हैं जो आप बताते जा रहे हैं।
और बाकी बाकी आपने बता ही दिया है कि कश्मीर की स्थिति आज कितनी अच्छी हो गई, नॉर्थ ईस्ट की स्थिति आज कितनी अच्छी हो गई है। आपने देख ही लिया 370 हटाते समय विपक्ष ने क्या किया था, 35 एज और 370 जब हटी, और आपके तलाक का कानून आपको पता है किस तरह से हमने उसको अमली जामा पहनाया। ये सब उपलब्धियां हैं हमारी एक के बाद एक, जो नए कानून हमने हम हमने बनाए थे। और तुमने कह ही दिया है कि कितनी चीज़ें आपने उठाई, पहले ही बोल दिया है। तो इसलिए ये तो एडिशनल चीज़ें हैं जो देश में कल्पना भी नहीं की जा सकती थी ऐसा होगा।
कल भाजपा कार्यालय में मीटिंग भी चली, आप भी उस मीटिंग में मौजूद रहे। जेपी नड्डा जी से लेकर गृह मंत्री ने भी नेतृत्व किया। खासकर कहाँ की जिम्मेदारी आपको दी गई है, क्योंकि लगातार कहा जा रहा है कि पंद्रह दिन का प्रवास रहेगा केंद्रीय मंत्रियों से लेकर सांसदों का।
रूटीन में हम लोगों का होते रहता है। हम कार्यकर्ता पहले होते हैं पार्टी के, जो कार्यक्रम दिए जाते हैं वो कार्यक्रमों को अच्छी तरह से करना, वहाँ की स्थिति देखना, वहाँ के विकास कार्य देखना, वहाँ का आकलन करना, वहाँ योजनाओं की क्या स्थिति है, कंसर्निंग गवर्नमेंट कितना उसको लागू कर रही है, ये सब चीज़ें हम देखते हैं मंत्री। तो मुझे लक्षद्वीप और पश्चिम बंगाल,
यानी कि आप जा रहे हैं ऐसे जगह पे जिसको एक बड़ा रण भी माना जाता है, पश्चिम बंगाल को ममता बनर्जी का सबसे बड़ा रण भी है। फिलहाल आपको क्या लगता है कि ये योजनाओं को जिस तरीके से वहाँ पहुँचाया गया, भविष्य में फिर कुछ वहाँ से निकल कर आएगा बेनिफिट? क्योंकि देखा जाए एक स्थिति, एक टक्कर का जो एक चुनाव है उसके तौर पे देख चुके हैं सभी लोग।
देखिए, चाहे पश्चिम बंगाल हो, केरल हो, तमिलनाडु हो या अन्य राज्य हो, जहाँ पर समझते हैं कि बीजेपी नहीं है। आने वाले दिनों में आप यकीन नहीं कर सकते आज के दिन कि यहाँ भाजपा का परचम लहराने वाला है। पहले भी तो हम शून्य थे, उत्तर प्रदेश में कोई कहता था हम आएँगे कभी, लोग कहते थे समीकरण है ही नहीं, एक बार नहीं दोबारा बहुत बड़ी संख्या में, बहुत बड़ी बहुमत से, बहुत बड़ी मेजोरिटी से हम लोग आ जाए हैं, आप जानते हैं। तो इसी तरह से आप देख लीजिए, मैं पुनः कह रहा हूँ, पश्चिम बंगाल हो चाहे केरल हो चाहे तमिलनाडु हो, दक्षिण में बहुत तेज़ी से हम बढ़ रहे हैं, बहुत तेज़ी से, और भाजपा का परचम फहराएगा। और या उड़ीसा हो, आप देख लीजिए, और अभी संसदीय क्षेत्रों में ही देख लीजिए। अब अगर उड़ीसा केरल को आप थोड़ा सा नहीं, केरल और तमिलनाडु को थोड़ा सा आप पीछे रखें तो पश्चिम बंगाल में कितने सांसद लाए हम, उड़ीसा में कितने सांसद लाए हैं। अगली बार देखिए हमारी गवर्नमेंट वहाँ आएँगी। कुछ ही सालों को देखते जाइए, लोग वास्तविकता समझने लग गए हैं कि देश में प्रधानमंत्री कैसा होना चाहिए, उनका विजन कैसा होना चाहिए। जाति धर्म वर्ग क्षेत्र से ऊपर उठ के काम करने वाला व्यक्ति जन जन तक बच्चे बच्चे की बेहतरी की जो कल्पना कर रहा हो और उसके लिए काम कर रहे हो, वो कौन है? प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी। इसलिए लोगों का अटूट विश्वास आज उन पर हो गया है।
चलिए ठीक है, ये तो वक्त बताएगा स्थिति क्या बनती है, खासकर उन जगहों पर जहाँ पर आप हारे थे और अब जीतने की तैयारी कर रहे हैं। एक सवाल कांग्रेस का है सत्ता पक्ष से, आठ साल आठ छल मोदी सरकार विफल, इस तरीके की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक बुकलेट भी जारी की गई है।
बहस तो करें, हमसे ही बहस कर लें, उनको सब बताते हैं किस चीज़ में छल किए भाई, आपको दिखाई नहीं देता चश्मा। कितने जिले छांटे हैं माननीय मोदी जी ने, उनका विजन देखिएगा, आकांक्षी जिले। तो जो आकांक्षी जिले हैं उनकी स्थिति बहुत कमज़ोर थी, कनेक्टिविटी कम, शिक्षा की योजनाएँ कम, हेल्थ की योजनाएँ वहाँ पर अच्छी तरह से काम नहीं कर पा रही हैं, लोग पहुँच नहीं पा रहे हैं, बड़ी परेशानियों में लोग रहते थे।
सर, आपने चश्मे का जिक्र किया है, कहते हैं जब चश्मा आंखों पे आ जाता है तो नज़र मजबूत हो जाती है। यहाँ किसकी नज़र मजबूत करने की ज़रूरत है, अखिलेश यादव की उत्तर प्रदेश में या सेंट्रल में बैठे राहुल गांधी से लेकर प्रियंका गांधी वाड्रा की?
सारे लोगों की, सबके चश्मे खराब हो चुके हैं, दिखाई नहीं देता है अच्छे काम भी, इतने अच्छे काम हुए। आप देखिए जल में, थल में, नभ में आज हम बहुत मजबूत हैं। हाँ, आपने देखा कि हमने एयर स्ट्राइक किया, आपको पता ही है, तो वो दिखाई नहीं दिया। आपने देखा कि डोकलाम में जो हुआ था उसका, हमने उरी में जो हुआ था उसका, गलवान में जो हुआ था उसका माकूल उत्तर दिया है हर जगह पर। सर्जिकल स्ट्राइक भी आपको नहीं दिखा, एयर स्ट्राइक भी आपको नहीं दिखा। जो पाकिस्तान बोल रहा था वही आप बोल रहे थे। कितनी गैर जिम्मेदाराना वाणी है आपकी। इसका मतलब विपक्ष पूरा गैर जिम्मेदार है, जिम्मेदार है ही नहीं। इसीलिए आज देश यकीन भी नहीं करता है। आप महंगाई की बात करते हैं, बेरोजगारी की बात करते हैं, भाई नरेंद्र मोदी जी किसके लिए कर रहे हैं?
परिस्थिति जन्य सारी चीज़ें हो रही हैं, जो सारी चीज़ें हैं मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं, अर्थशास्त्री भी बोल रहे हैं, सरकार भी बोल चुकी है। देश की जनसंख्या स्वतंत्रता के समय क्या थी और आज कहाँ चले गई है, संसाधन उतना ही है, उसमें भी सारी चीज़ों को हमने रोका हुआ है, एक बेहतर शासन दे रहे हैं। अभी पेट्रोल डीजल गैस में आपने देखा गुंजाइश थी तो कम कर दिया। मोदी जी किसके लिए कर रहे हैं? बच्चे बच्चे के लिए, देश के लिए। और अन्य दल किसके लिए कर रहे हैं? अपने परिवार, अपनी बेटी, अपना बेटा, अपना भतीजा, अपनी जाति, अपनी बिरादरी। मोदी जी छोटे से छोटे व्यवसायी जो चाय, पानी, बीड़ी, सिगरेट, ठेली लगा रहा सब्जी की, जो भुखमरी आ गई थी जिसको कोविड के दौरान, उसके लिए भी उन्होंने योजना दी है, उसके लिए भी उन्होंने धनराशि उसको दी, पहले दस हज़ार, फिर बीस हज़ार, फिर पचास हज़ार, आज उनके चूल्हे जल रहे हैं।
चलिए, शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। आप सुन रहे थे केंद्रीय राज्य मंत्री अजय भट्ट को, जिनका कहना है कि मोदी सरकार के नेतृत्व में आठ साल में विकास हुआ है और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि इनको इस बार जो जिम्मेदारी है वो पश्चिम बंगाल की दी गई है, जिसमें जो लगे हाथ जो ड्यूटी है वो स्मृति ईरानी से लेकर धर्मेंद्र प्रधान को भी मिली है। यानी कि दीदी के गढ़ में हुंकारने के लिए पहाड़ के पुत्र भी तैयार हो चुके हैं। कैमरा पर्सन दुर्गेश के साथ मैं भावना, R9 News, दिल्ली।